नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
खराब मौसम में पायलट्स की ड्यूटी लगाने में लापरवाही बरतने को लेकर स्पाइस जेट और एयर इंडिया पर 30-30 लाख रुपए का जुर्माना लगा है। Directorate general of civil aviation ने बुधवार को दोनों एयरलाइंस के खिलाफ ये कार्रवाई की। डीजीसीए की तरफ से बताया गया कि दिसंबर 2023 में फ्लाइट्स के लेट, कैंसिल और डाइवर्ट होने के डेटा का एनालिसिस किया गया था। इसमें पता चला कि कोहरे के कारण 25 से 28 दिसंबर के बीच दिल्ली एयरपोर्ट पर करीब 60 फ्लाइट्स लेट हुई थी। इनमें सबसे ज्यादा एयर इंडिया और स्पाइस जेट की फ्लाइट्स थी। जांच में पता चला कि एयर इंडिया और स्पाइस जेट ने खराब मौसम के बावजूद सी ए टी थ्री की ट्रेनिंग ले चुके पायलट को ड्यूटी पर नहीं लगाया था। दोनों एयरलाइंस ने विमान उड़ाने की जिम्मेदारी उन पायलट्स को सौंपी जिनके पास सी ए टी थ्री की ट्रेनिंग नहीं थी। इसके कारण ज्यादातर फ्लाइट्स लेट और डाइवर्ट हुई। सी ए टी थ्री यानी कैटेगरी थ्री खराब मौसम में फ्लाइट्स की सुरक्षित लैंडिंग कराने का इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है। इसमें advance auto pilot, ground equipment और प्रिसीशन इंस्ट्रूमेंट अप्रोच शामिल होता है, जिसकी मदद से कम विजिबिलिटी के दौरान फ्लाइट की लैंडिंग कराई जाती है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।